तो अब से देर घंटे में होगा गंतवे बे प्रस्थान तो जरा देखें बोगो और आप और ना करें दूमर पाथ वरना दंडिनिये हो सकता है अन्जाम अगर उचाई की बात करें तो होगा 36,000 फीट का मुकाम क्योंकि अगर और उपर गए तो शायद दिख सकते हैं वगवान आज 800 किलोमेडर पती घंटे की गती से उड़े गए विमान और सर भी बहुत होगी बहाद सुनने से 45 डिगरी कम होगा ताप मान अगर मौसम खराब हो तो बानकुर्सी की बेटी करे विश्राम और कोई भी आवश्यक्ता हो तो बेज जख करे विमान कर्मियों को परिशान पठोड़ा लिमिट में करें वरना बन सकती है शैतान सबी विमान कर्मियों से गजारे शैक्र प्या बनाए रखिएगा मुसकान आप सभी का स्वास्ते बनाए रिमने के लिए उपलब्ध है जलपान अप से अत्रियों से वार्त लाप करें शायद रास्ता कटे आसान मैं आप से विजा लूँगा और बाते होगी आख्री चरण के दौराथ सब तक आनद लीजिएगा जवी से उपर खुबसूरत होगा आस्मान एंजॉय रिखलाई बाबाय तो अब से देर घंटे में होगा गंतवे बे प्रस्थान तो ज़रा देखें फ्लोगों आराब और ना करें दूमर पाथ वरना दंडिनिये हो सकता है अन्जाम अगर उचाए की बात करें तो होगा 36,000 फीट का मुकाम क्योंकि अगर और उपर गए तो शायद दिख सकते हैं भगवान आज 800 किलमिड़ पती घंटे की गती से उड़े गए विमान और सर भी बहुत होगी बाहर सुनने से 45 डिगरी कम होगा ताब मान अगर मौसम खराब हो तो बानकुर्सी की बेटी करें विश्राम और कोई भी आवश्यक्ता हो तो बेज जग करें विमान कर्मियों को परेशान पतुड़ा लिमिट में करें वर ना बन सकती है शैतान सबी विमान कर्मियों से गजारे शैक्रपया बनाए रखिएगा मुस्कान आप सभी का स्वास्ते बनाए रखने के लिए उपलब्ध है जलपान अब से अत्रियों से वांतलाब करें शायद रास्ता कटे आसान मैं आपसे विदा लूँगा और बाते होगी आख्री चरण के दौरा से तब तक आनद लीजिएगा जबी से उपर उपसूरत होगा आस्माई एंजॉय रिफ्लाइग बाबाय सुकून